नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारी आज की एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग क्लास में। कक्षा दसवीं के अपने प्यारे बच्चों के साथ बात करते हुए दोस्तों हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं एक बहुत ही जबरदस्त हमारा चैप्टर। चैप्टर का नाम जैसे आप लोग हमारे पीछे देख ही पा रहे हैं, चैप्टर का नाम है लोकतंत्र के परिणाम। और इस चैप्टर से संबंधित one of the most important questions जो आपके पेपर के अंतर्गत आते हैं। और ये चैप्टर आप देखते हैं दोस्तों कि UP Board हुआ, Bihar Board हुआ, एमपी बोर्ड हुआ, राजस्थान बोर्ड हुआ, झारखंड बोर्ड हुआ, छत्तीसगढ़ बोर्ड हुआ, है ना, हरियाणा बोर्ड हुआ, उत्तराखंड बोर्ड हुआ और सीबीएसई बोर्ड जो हमारे Hindi Medium के स्टूडेंट्स हैं, सभी बोर्ड के अंदर देखने को मिलता है। तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है कि सर क्या ये वाला चैप्टर हमारे बोर्ड में है कि नहीं, सभी बोर्ड के अंदर मौजूद है। चलिए, चैप्टर का नाम है लोकतंत्र के परिणाम और ये वाला जो हमारा अध्याय है दोस्तों हमें कहां पर देखने को मिलता है, आप देखते हैं कि दोस्तों जो हमारी राजनीतिक विज्ञान या फिर जिसे हम लोग पॉलिटिकल साइंस के नाम से भी पुकारते हैं ना, वहां पर हमारा ये चैप्टर हमें देखने को मिलता है। तो बहुत अच्छे तरीके से हम लोग अपने इस प्यारे से चैप्टर को आप सभी के सामने रखेंगे और इस चैप्टर की जो सारी कहानी है उसको एक एक करके डिस्कस करते चलेंगे। सबसे पहले इस चैप्टर से संबंधित जो हमारे आप लोग देखते हैं दोस्तों कि शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं उनको डिस्कस करेंगे, फिर इस चैप्टर से संबंधित लॉन्ग क्वेश्चंस को देखेंगे और फिर इस चैप्टर से संबंधित जो आपके एमसीक्यू वाले क्वेश्चंस आते हैं उनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। दोस्तों पूछा जा रहा है कि लोकतंत्र का सबसे अहम परिणाम क्या होता है कि अभी तक हमने दुनिया के अंतर्गत भिन्न भिन्न शासन पद्धतियों को देखा, हमने राजतंत्र को देखा जहां पर राजा का राज होता है, हमने लोकतंत्र को देखा जहां पर लोगों का राज होता है, वहीं पर हमने इसी के साथ साथ आप देखते हैं दोस्तों कि सैन्य तंत्र को देखा जहां पर किसी देश की सेना के द्वारा आप देखते हैं देश को चलाया जाता है, है ना। तो इन सभी शासन व्यवस्थाओं में सबसे बेहतरीन शासन व्यवस्था लोकतंत्र को ही मानी जाता है। क्यों? क्योंकि लोकतंत्र के अंदर जो नेता लोग होते हैं जो जनता के द्वारा चुने जाते हैं, ये जनता के प्रति उत्तरदायी होते हैं। जनता इनसे सवाल पूछती है और नेता लोगों को उसका जवाब देना होता है ना। आप देखते हैं कि नेता लोग अपनी मनमर्जी से कोई भी काम नहीं कर सकते। हमारे जितने भी नेता लोग होते हैं ये जनता के प्रति उत्तरदायी या फिर जवाबदेह होते हैं। जनता इनसे सवाल पूछती है और इनको जवाब देना होता है और ये देश के संविधान के हिसाब से चलते हैं, है ना। और इसी वजह से हम लोग कहते हैं कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था पूरे तौर पर क्या है दोस्तों, सबसे बेहतरीन शासन व्यवस्था मानी जाती है। अच्छा, लोकतंत्र के अंदर ये देखा जाता है कि जो फैसले होते हैं उनमें लेने में देरी होती है। क्यों होती है? क्योंकि लोकतंत्र के अंदर जैसे एक राजा हुआ, अब राजा के दिमाग में जो भी चीज आएगी वो उसका फैसला ले लेगा, लेकिन लोकतंत्र के अंदर जनता की सहमति या फिर नेताओं की सहमति होती है। जब भी कोई नियम बनता है, जब भी कोई कानून बनता है तो उसको लेकर आप लोग देखते हैं विचार विमर्श किया जाता है। तो लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अंतर्गत हम देखते हैं कि विचार विमर्श किया जाता है और इसीलिए लोकतंत्र के अंदर जो फैसले होते हैं उनमें हमें देरी आते हुए दिखती है। अगला सवाल है कि लोकतंत्र में आम सहमति से जो फैसले लिए जाते हैं उनका क्या लाभ होता है। देखिए, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था का सबसे बड़ा फायदा या फिर सबसे बड़ी व्यवस्था ये सारी व्यवस्थाओं में सबसे बेहतरीन क्यों है? क्योंकि लोकतंत्र के अंदर हर एक चीज पर डिस्कशन होता है। क्या हमें देश से संबंधित इस मुद्दे पर कानून बनाना चाहिए या फिर नहीं बनाना चाहिए, इस पर हमारे नेता लोग मिलकर क्या करते हैं दोस्तों, डिस्कशन करते हैं। और देश के अंदर जो भी कानून बनता है वो देश के संविधान से बनता है। ऐसा नहीं कि देश का प्रधानमंत्री हुआ या फिर देश के कुछ नेता लोग हुए, वो अपनी मनमर्जी से कोई भी कानून बना सकते हैं, नहीं। देश को आप देखते हैं कि लोकतांत्रिक देश को संविधान से चलाया जाता है और उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि हर फैसले को डिस्कशन करके निकाला जाता है और जनता की जो वास्तविक समस्याएं होती हैं उनका समाधान हम देखते हैं कि किया जाता है। अगला सवाल है कि लोकतांत्रिक सरकार किस तरीके से पारदर्शी होती है। अब दोस्तों पारदर्शी का मतलब होता है कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में जो फैसले लिए जाते हैं या फिर देश को चलाने संबंधी जो नियम कानून होते हैं, क्या वो कमरों के अंदर, बंद कमरों के अंदर लिए जाते हैं? नहीं। देश के अंदर जब विचार विमर्श किया जाता है, देश की सुरक्षा से संबंधित देश में कोई कानून बनाया जाता है तो भाई वो खुल्लम खुल्ला होता है। देश में हमारी लोकसभा है, राज्यसभा है और उसका लाइव टेलीकास्ट होता है। देश की जनता देखती है कि हमारे नेता लोग किस तरीके से किन किन मुद्दों पर क्या क्या कानून बना रहे हैं, है ना। तो लोकतंत्र के अंदर हर एक चीज पूरे तौर पर खुली होती है, जनता जनार्दन के सामने हर एक फैसला आप लोग देखते हैं दोस्तों किया जाता है और इस आधार पर हम लोग कह सकते हैं कि लोकतंत्र पूरे तौर पर पारदर्शी है, इसमें कोई भी चीज छुपाई नहीं जाती। आप ये कैसे कह सकते हैं कि लोकतांत्रिक सरकार वैध होती है? वैध का मतलब है दोस्तों लीगल, है ना, कि ये कानून के हिसाब से चलती है। भाई लोकतांत्रिक सरकारें जितनी भी होती हैं ये पूरे तौर पर वैध होती हैं। क्यों? क्योंकि आप देखते हैं दोस्तों कि लोकतांत्रिक सरकारों के अंतर्गत जो नेता लोग होते हैं, क्या वो अपनी मनमर्जी से कोई भी कानून बना सकते हैं? नहीं। देश के संविधान में जो चीजें बताई गई हैं, देश के संविधान ने जो शक्तियां नेताओं को दी हैं, उसी के अधिकार पर, उसी के आधार पर उन्हें चलना होता है और अगर वो अपने हिसाब से चलते हैं तो उनको शासन पद्धति से हटा दिया जाता है। और इसी आधार पर हम लोग कहते हैं कि लोकतांत्रिक सरकार जो होती है वो पूरे तौर पर हमें वैध दिखती है। अच्छा, एक सवाल है दोस्तों कि आर्थिक असमानता मिटाने में लोकतंत्र कहां तक सफल रहा है? देखिए, एक सबसे बड़ी जो असफलता लोकतंत्र के संदर्भ में देखने को मिलती है कि दुनिया के जब भी हम लोग समृद्धशाली देशों को देखते हैं, जैसे सऊदी अरब हुआ, बहरीन हुआ, कतर हुआ, ओमान हुआ, कुवैत हुआ, ये सभी राजतंत्र वाले देश हैं। इन देशों के अंतर्गत जो जनता है वो काफी बेहतरीन जीवन जी रही है और वहां पर अमीर और गरीब का अंतर बहुत कम है। लेकिन अगर हम दुनिया के अधिकतर लोकतांत्रिक देशों की बात करते हैं, जैसे ब्राजील हुआ, भारत हुआ, वेनेजुएला हुआ, इन सभी देशों के अंतर्गत लोकतंत्र तो है, अपितु ये आर्थिक तौर पर कमजोर है। तो लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत एक बड़ी कमजोरी ये है कि ये अमीर और गरीब का जो अंतर है ना, उसे कम नहीं कर पाई है, है ना। तो लोकतांत्रिक देशों में हम देखते हैं कि अधिक असमानता देखने को मिलती है और ये अमीर और गरीब के अंतर को कम करने में असफल रही है। अगला सवाल है कि महिलाओं को समान अधिकार क्या लोकतंत्र में मिल पाया है, है ना। अगर हम बात करते हैं दोस्तों कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में सबको समान माना गया है, चाहे आप किसी भी लिंग के हो, चाहे आप किसी भी जाति से आते हो, चाहे आप किसी भी भाषा को बोलते हो, चाहे आप किसी भी समुदाय से आते हो, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में हम लोग देखते हैं दोस्तों कि सबको साथ लेकर चला जाता है और सबको समान अधिकार दिया जाता है। और मुख्य तौर पर जो महिलाएं हैं, जिनको समाज में काफी सालों से बहुत शोषित किया गया है, इनको समाज में बराबरी का दर्जा दिया जाता है और इनको अधिक से अधिक अधिकार दिए जाते हैं ताकि ये अपना जीवन बेहतर कर सकें। अगला सवाल है कि लोकतंत्र किस प्रकार उत्तरदायी, जिम्मेदार और वेद सरकार का गठन करता है? भाई, लोकतंत्र के अंदर जो हमारे नेता लोग होते हैं, वो जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं। जनता सवाल पूछेगी कि भैया जी, हमने आपको चुना था, आपने हमसे वादा किया था कि आप हमारी सड़क बनाओगे, कब तक बनाओगे? क्या नेता को जवाब देना होगा? हाँ, जरूर देना होगा, क्योंकि नेता जो है वो जनता का सेवक है, है ना। और नेता लोग क्या है दोस्तों, वो जनता की, जनता के हिसाब से काम करेंगे, है ना। और अगर वो अपने हिसाब से, अगर हिसाब से काम करेंगे तो उनको हटाया भी जा सकता है। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में जनता जो होती है दोस्तों, नेताओं से सवाल पूछती है और नेता लोग जवाब देते हैं। कोई भी फैसला जो लिया जाता है दोस्तों, वो बहुत जिम्मेदारी के साथ लिया जाता है और देश के अंदर हर कानून और फैसला देश के संविधान से होता है, है ना। अपनी मनमर्जी, अपनी मनमर्जी से कोई भी नियम और कानून नहीं बनता। अगला सवाल है कि लोकतंत्र किन स्थितियों में सामाजिक विविधता को संभालता है और उनके बीच सामंजस्य करता है। देखिए, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था ही एक ऐसी शासन व्यवस्था है जिसके अंतर्गत हम लोग देखते हैं कि भिन्न भिन्न धर्म हुए, अलग अलग जातियां हुई, अलग अलग हमारे सामाजिक समूह हुए। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था के अंतर्गत ही हम लोग देखते हैं कि अलग अलग प्रकार के धर्म हुए, भिन्न भिन्न प्रकार की हमारी जाति हुई, अलग अलग प्रकार के आप लोग देखते हैं दोस्तों कि हमारी भाषा हुई, इन सभी को साथ लेते हुए चलता है। अगर इनके बीच में कोई टकराव आ जाता है तो सबको देश के शासन में शामिल किया जाता है, है ना। अगर देश के अंतर्गत शासन में सबको शामिल किया जाता है तो जो टकराव होता है, जो झगड़ा होता है, वो कहीं ना कहीं आप लोग देखते हैं कि कम हो जाता है। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था सभी समूहों को आपस में बात करने का मौका देती है, सबको साथ लेकर, सबका साथ सबका विकास करने की बात करती है। और इसी आधार पर हम लोग कह सकते हैं कि लोकतांत्रिक व्यवस्था सभी लोगों के साथ पूरे तौर पर सामंजस्य बनाती है। अच्छा, निम्नलिखित कथनों के पक्ष या विपक्ष में आपको तर्क देने हैं कि औद्योगिक देश लोकतांत्रिक व्यवस्था का भार उठा सकते हैं, पर गरीब देशों को आर्थिक विकास के लिए तानाशाही चाहिए। क्या आपके लिए इस बात से आप सहमत हैं कि जो अमीर देश है वहां पर लोकतंत्र लाया जा सकता है, लेकिन जो गरीब देश है ना वहां पर राजतंत्र लाना ही होगा और राजतंत्र लाकर ही उन देशों में हम लोग गरीबी को कम कर सकते हैं? क्या ऐसा होना संभव है? ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए, अगर हम दुनिया के अंतर्गत अधिकतर देशों में देखें कि जहां पर राजतंत्र है, हाँ वहां पर हमें देखने को मिलता है। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं सऊदी अरेबिया की, या फिर अगर हम लोग बात करते हैं कुवैत की, है ना, या फिर हम लोग बात करते हैं दोस्तों बहरीन की, या फिर हम लोग बात करते हैं दुबई की, इन सभी देशों के अंदर हमें राजतंत्र दिखता है और ये देश अमीर भी हैं। इसके पीछे सिर्फ यही वजह नहीं है कि ये देश अमीर हुए हैं क्योंकि यहाँ पर राजतंत्र है, इसके पीछे एक और बड़ी वजह यह भी है कि इन देशों की जनसंख्या बहुत कम है, यहाँ पर रहने वाले लोगों की संख्या बहुत कम है और कम संख्या होने की वजह से ये ज़्यादा इनके पास संसाधन है, कम लोग हैं, इसीलिए तेजी से आगे बढ़ पाए हैं। वहीं बात की जाए भारत जैसे देश में या फिर किसी और गरीब देश के अंतर्गत अगर वहां पर जनसंख्या ज़्यादा होगी और वहां पर फिर भी राजतंत्र लिया जाएगा तो आप देखते हैं दोस्तों कि उसका कोई बड़ा सफलतापूर्वक हमें निष्कर्ष आता हुआ नहीं दिखेगा, है ना।
अब ये हमारा उत्तर रहा। अगला सवाल है कि गरीब देशों की सरकार को अपने ज्यादा संसाधन गरीबों को कम करने, गरीबी को कम करने, कपड़े को बांटने और स्वास्थ्य संबंधी बुनियादों पर करने चाहिए। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं? देखिए, किसी भी देश के अंदर अगर आप उस देश को गरीब देश कहते हैं तो उसके पीछे सबसे बड़ी वजह है कि उस देश के अंदर लोगों के पास काम नहीं है। अगर आप देश के लोगों को काम दे देंगे, रोजगार दे देंगे, तो ऑटोमेटिकली आप लोग देखते हैं कि भुखमरी खत्म हो जाएगी। सरकार को कपड़ा देने की जरूरत नहीं होगी, सरकार को खाना देने की जरूरत नहीं होगी। सरकार का काम है कि वो लोगों को काम दिला दे, फैक्ट्रियां खोल दे, भिन्न भिन्न प्रकार के आप देखते हैं दोस्तों की संसाधनों को प्रोवाइड करा दे, सड़क बनाने के काम कराए, अलग अलग तरीके के काम कराए कि लोगों को उनके स्किल्स, उनके कौशल के आधार पर काम मिले। और जब लोगों को काम मिलेगा, उनके पास पैसा आएगा, पैसा आएगा तो वो अपना कपड़ा खरीद सकते हैं, अपनी गाड़ी खरीद सकते हैं, अपना घर खरीद सकते हैं, अपने लिए खाना खरीद सकते हैं, अपनी सारी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं। तो ये जरूरी है कि सरकार आहार, कपड़ा या फिर दूसरी चीजों पर खर्च तो करे, लेकिन उसके साथ साथ वो पूरे तौर पर ये कोशिश करे कि भैया रोजगार को अधिक से अधिक प्रोवाइड किया जाए। और अगर रोजगार को अधिक से अधिक प्रोवाइड किया जाएगा तो आप देखते हैं कि देश के अंतर्गत से गरीबी को कम किया जा सकता है, है ना। अच्छा, नागरिकों के बीच आर्थिक समानता अमीर और गरीब दोनों के लिए लोकतांत्रिक देशों में देखने को मिलती है। देखिए, दुनिया के चाहे आप लोकतांत्रिक देशों को देखें या फिर अलोकतांत्रिक देशों को देखें, वहां पर हमें आर्थिक असमानता तो देखने को मिलती है। अमीर लोग हमें लोकतांत्रिक देशों में भी मिलते हैं और गरीब लोग हमें अलोकतांत्रिक देशों में भी मिलते हैं। लेकिन जो अलोकतांत्रिक देश हैं, जैसे जहां पर राजतंत्र हमें देखने को मिलता है, वहां पर अमीर और गरीब का जो अंतर है ना, वो अपेक्षाकृत हमें थोड़ा कम दिखता है। लोकतांत्रिक देशों में ये अंतर काफी ज्यादा हमें देखने को मिल जाता है। अगला सवाल है कि लोकतंत्र में सभी को एक ही वोट का अधिकार है, इसका मतलब है कि लोकतंत्र में किसी तरह का कोई प्रभुत्व और टकराव नहीं होता। जी हाँ, बिल्कुल सही बात है कि लोकतंत्र के अंदर आप किसी भी समाज से आते हो, है ना, आप चाहे जितने भी पढ़े लिखे हो, आप देश के अंदर मान लीजिए कि चुनाव हो रहे हैं, वोट हो रहे हैं, और इसके अंतर्गत आप लोग देखते हैं कि एक बहुत पढ़ा लिखा व्यक्ति है और दूसरा एक ऐसा व्यक्ति है जो बिल्कुल भी आप लोग देखते हैं दोस्तों पढ़ा लिखा नहीं है, अनपढ़ नहीं है। अब वोटिंग करते हुए पढ़ा लिखा व्यक्ति कहे कि अगर मैं वोट देने जा रहा हूं ना तो मेरे वोट की वैल्यू दो होनी चाहिए, मैं एक वोट दूंगा इसको दो बार गिनो क्योंकि मैं ज्यादा पढ़ा लिखा हूं, मैं ज्यादा ज्ञानी हूं। और अनपढ़ व्यक्ति के लिए एक गिना जाए कि ऐसा होता है नहीं। देश के अंतर्गत आप लोग देखते हैं कि हमने अपनी वोटिंग पद्धति को समान तरीके से लेते हुए चले हैं। देश के अंतर्गत हम लोग एक वोट की वैल्यू एक ही रखते हैं, जिसके तहत हम लोग देखते हैं कि अगर कोई समूह अपने आप को ऊंचा दिखाने की कोशिश करे ज्ञान के आधार पर, पैसे के आधार पर, या फिर आप देखते हैं दोस्तों भाषा के आधार पर, तो उनके बीच में जो टकराव है ना उसको हम लोग कम कर देते हैं इस वजह से। अगला सवाल है कि नीचे दिए गए ब्यौरे में, है ना, कुछ और हमारे प्रश्न है दोस्तों, उनको भी एक एक कर कर हम लोग देखते चलते हैं और बहुत अच्छे तरीके से इन प्रश्नों के उत्तर को हम लोग देखते चलते हैं। नीचे दिया गया है कि नीचे दिए गए ब्यौरे में लोकतंत्र की चुनौतियों की पहचान करें। ये स्थितियां किस तरीके से आप देखते हैं कि नागरिकों के गरिमापूर्ण, सुरक्षित और शांतिपूर्वक जीवन के लिए चुनौतियां पेश करती हैं। लोकतंत्र को मजबूत बनाने के लिए नीति संगत उपाय दीजिए कि अगर देश के अंतर्गत हम लोग देखते हैं कि जो हमारा उच्च न्यायालय है उसके द्वारा यह आदेश दिया गया है कि उड़ीसा के जो दलित और हमारे गैर दलित लोग हैं उनके लिए अलग अलग दरवाजे रखने वाले मंदिर को एक दरवाजे में सबको प्रवेश करने की अनुमति। एक मंदिर है उड़ीसा में, एग्जाम्पल दिया गया है यहाँ पर, वहां पर कहा जा रहा था कि जो दलित लोग हैं और जो गैर दलित लोग हैं उनके लिए अलग अलग गेट होने चाहिए मंदिर के, लेकिन अदालत ने कहा कि नहीं भैया, सबके लिए एक ही गेट होगा। तो इसके तहत हम लोग देखते हैं कि लोकतंत्र में सबको समान माना जा रहा है, हर व्यक्ति को सम्मान दिया जा रहा है, हर व्यक्ति को गरिमा यानी कि आप देखते हैं कि इज्जत दी जा रही है, समानता का अधिकार यहाँ पर हमें देखने को मिलता है, है ना। ऐसे ही कुछ और एग्जाम्पल है कि भारत के विभिन्न राज्यों में बड़ी संख्या में किसान आत्महत्या कर रहे हैं। इसके पीछे क्या कारण है? इसके पीछे कारण यह है दोस्तों कि हमारे किसानों को आप देखते हैं दोस्तों कि आर्थिक असमानता का सामना करना पड़ रहा है। लोकतंत्र तो है, सरकारें मदद तो कर रही हैं, लेकिन जितनी मदद की जा रही है उतनी ज्यादा फायदेमंद नहीं है। किसान पैसा लेते हैं उधार और उसके बाद फिर फसल को उगाते हैं, जितनी फसल उगती है वो खराब हो जाती है, सड़ जाती है, किसान को होता है नुकसान और फिर वो अपनी जान को खो देते हैं। कोई मरना नहीं चाहता जनाब। आप देखते हैं दोस्तों कि हर एक व्यक्ति को अपने जीवन को, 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 को अपने जीवन को वो प्यार करता है और जब कोई व्यक्ति अपने जीवन को समाप्त करता है तो उसका मतलब है कि उसके पास कोई और सोल्यूशन होता ही नहीं है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हम देखते हैं कि सरकार की विफलता देखने को मिलती है, समाज के तौर पर हम एक हारते हुए देखते हैं। तो ज़रूरत है कि सरकार मुख्य तौर पर किसानों की अधिक से अधिक मदद करे और न्यूनतम कि अगर किसी किसान का कोई सामान नहीं बिक रहा तो वो सरकारी गोदाम में जाकर अपने सामान को बेच सके और उसको इतना पैसा मिल जाए कि उसका नुकसान कम कंप्लीट हो जाए। इस प्रकार की सुविधा हमारी सरकार को करनी चाहिए। जम्मू कश्मीर के आप देखते हैं कि गडवार जिले में मुठभेड़ हुई और पुलिस के द्वारा तीन नागरिकों की हत्या करने के आरोप देखते हुए इस घटना के जांच के निर्देश दिए गए हैं। तो इसको आप किस तरीके से देखेंगे, इसको आप लोग आर्थिक समानता के तौर पर देखते हुए आगे बढ़ेंगे, है ना। ये जो है कि जम्मू कश्मीर के अंदर आप देखते हैं दोस्तों कि अगर पुलिस के द्वारा तीन नागरिकों की हत्या की गई है और उसकी जांच के आदेश दिए गए हैं तो उसके अंतर्गत हम लोग समानता के अधिकार पर सबको चेक करेंगे, हर व्यक्ति को सम्मान मिलेगा और सबकी आज़ादी होगी। और ये चेक किया जाएगा कि अगर जो अटैक हुआ है या फिर जिनको मारा गया है वो वास्तविकता में हत्यारे थे या फिर उन्होंने कुछ गलत काम किया था, इसके आधार पर भी, है ना। समान कानून सबके लिए लागू होगा, चाहे वो देश के किसी भी इलाके के अंतर्गत रहने वाले लोग हों, उनके साथ पूरा न्याय किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कुछ हमारे जबरदस्त प्रश्न होंगे, उनको एक एक कर कर आप सभी के सामने रखना शुरू कर देते हैं। सवाल है कि लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के संदर्भ में इनमें से कौन सा विचार सही है? लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं ने सफलतापूर्वक क्या किया है दोस्तों? लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं ने सफलतापूर्वक राजनीतिक गैर बराबरी के विचारों को समाप्त कर दिया कि राजनीतिक तौर पर कोई ऊंचा नीचा नहीं होगा, कि देश के अंतर्गत अगर कोई व्यक्ति नेता बनता है या फिर अगर कोई एक साधारण से साधारण व्यक्ति, एकदम गरीब से गरीब व्यक्ति है, या फिर एक एकदम आप देखते हैं कि हमारे आदिवासी भाई हैं, और अगर वो देश के अंतर्गत आप लोग देखते हैं दोस्तों कि चुनाव लड़ना चाहते हैं तो क्या वो लड़ सकते हैं? हाँ, गरीब से गरीब व्यक्ति हो, पिछड़े से पिछड़ा व्यक्ति हो, है ना, आप देखते हैं कि वो देश के अंतर्गत सबको राजनीतिक तौर पर बराबरी आप देखते हैं दोस्तों दी गई है और सबको आगे बढ़ने का मौका दिया गया है।
<clears throat> लोकतंत्र के मूल्यांकन के लिहाज से इनमें से वो क्या चीज़ है जो हमें लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलती? देखिए, लोकतंत्र के अंदर सबको आज़ादी होती है, लोकतंत्र में चुनाव बिल्कुल सही होते हैं, लोकतंत्र में हर व्यक्ति को सम्मान मिलता है, लोकतंत्र में कानून की नज़र में सब समान होते हैं, लोकतंत्र में जिनकी संख्या ज़्यादा होती है क्या उनका शासन होता है? नहीं, सबका साथ सबका विकास होता है, देश के अंतर्गत सबको साथ लेकर चला जाता है। तो ये वाली बात आप देखते हैं दोस्तों कि बिल्कुल गलत बनती है। अगला सवाल है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था के राजनीतिक और सामाजिक असमानताओं के बारे में दिए गए अध्ययन बताते हैं कि लोकतंत्र में सबको साथ लेकर चला जाता है, लोकतंत्र के अंदर आर्थिक असमानताएँ बनी रहती हैं, है ना, और तानाशाही आप देखते हैं दोस्तों कि लोकतंत्र से बेहतर है। ये कुछ बातें यहाँ पर रखी गई हैं और हमसे पूछा जा रहा था कि इन, इनके हिसाब से कि जो तानाशाही होती है, है ना, जहाँ पर राजा का राजतंत्र होता है वहाँ पर थोड़ी गरीबी हमें कम देखने को मिलती है, लेकिन लोकतंत्र वास्तविकता में उससे बेहतर ही माना जाता है। कुछ और हमारे प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है ये आपको बताना है कि गैर लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था आंतरिक सामाजिक मतभेदों से आँखें मूंद लेती है और उन्हें दबा देती है। सामाजिक मतभेद विभाजनों और संघर्षों को संभालने की क्षमता इस प्रकार लोकतांत्रिक शासन का एक निश्चित प्लस पॉइंट है। लोकतंत्र आमतौर पर अपनी प्रतिस्पर्धा संचालित करने के लिए प्रक्रिया विकसित करता है। ये तीनों ही कथन बीरो तौर पर आप देखते हैं दोस्तों कि सही है। लोग जो गैर लोकतांत्रिक शासन है वहाँ पर अगर आप देखते हैं कि धर्म को लेकर कोई मतभेद होता है तो जो राजा होगा या फिर जो शासक होगा वो अपनी आँखों को बंद भी कर लेते हैं कि होना जो हो रहा है, अगर हमारे धर्म के लोग हैं करने तो जो कर रहे हैं, इस तरीके की बातें होती हुई दिख जाती हैं। लेकिन लोकतंत्र के अंदर सभी समाजों को आप लोग देखते हैं साथ लेकर चला जाता है और सबको आगे बढ़ाने का मौका दिया जाता है। लोकतंत्र के अंदर आप लोग देखते हैं कंपटीशन तो होता है, लेकिन वो समाज को विकसित और बेहतर बनाने के लिए किया जाता है। <clears throat> अगला सवाल है, पूछा जा रहा है कि व्यक्ति की गरिमा और स्वतंत्रता को बढ़ाने देने में निम्नलिखित में से कौन सी शासन व्यवस्था हमें दिखती है कि हर व्यक्ति का सम्मान हो, अमीर से अमीर, गरीब से गरीब, कमजोर से कमजोर, और हर व्यक्ति को आजादी मिले, ये सिर्फ और सिर्फ हमें लोकतंत्र के अंदर ही देखने को मिलती है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। तो दिए गए ऑप्शंस में से हम देखते हैं दोस्तों कि लोकतंत्र में बहुमत और अल्पसंख्यक की राय स्थायी नहीं होती। देखिए लोकतंत्र के अंदर जो अल्पसंख्यक लोग हैं जिनकी संख्या कम है और जिनकी संख्या ज्यादा है, इनकी सोच बदलती रहती है, बिल्कुल सही बात है। लोकतंत्र में यह भी आवश्यक है कि बहुमत का शासन धर्म या नस्ल या भाषाई आधार पर बहुसंख्यक समुदाय का शासन ना बन जाए। ऐसा लोकतंत्र के अंदर आप कभी कदापि होते हुए नहीं देखते। लोकतंत्र तभी तक लोकतंत्र बना रहता है जब तक प्रत्येक नागरिक को किसी समय बहुमत में होने का मौका मिले, बिल्कुल सही बात है ना। तो दिए गए ऑप्शंस में से ऑप्शन ए और ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही बनता है दोस्तों। अगला है कि लोकतंत्र में एक नागरिक को यह जानना चाहता है कि क्या कोई निर्णय सही प्रक्रियाओं के माध्यम से किया जा रहा है। वो क्या पता करता है कि अगर आप पता करना चाहें कि जो फैसले लिए जा रहे हैं उसमें कोई गड़बड़ी नहीं है और कोई भी चीज़ लोकतंत्र के अंदर छुपाई नहीं, छुपा कर नहीं की जाती, इसे हम लोग कहते हैं दोस्तों, इसे हम लोग कहते हैं पारदर्शिता, है ना।
कि तो अगर आप लोग ये पता करना चाहें कि जो फैसले लिए गए थे वो सही तरीके से लिए गए थे तो उसी को हम लोग पारदर्शिता कहते हैं कि कोई भी चीज़ छुपी हुई नहीं है। एक लोकतांत्रिक देश में राजनीतिक नेता किसके प्रति जवाबदेह होते हैं? एक लोकतांत्रिक देश के अंदर जो चुने हुए नेता लोग होते हैं वो देश के नागरिकों के पी के प्रति जवाबदेह होते हैं। नागरिक सवाल पूछते हैं और उनको जवाब देना होता है। निम्नलिखित में से कौन सा लोकतांत्रिक सरकार का एक अनिवार्य परिणाम होता है? देखिए, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था का सबसे बेहतरीन क्या होता है दोस्तों? कार्य होता है कि वो नागरिकों के बीच में समान अधिकार लेकर आए। सबसे महत्वपूर्ण कार्य ये है और सबको स्वतंत्रता दे, ये सबसे महत्वपूर्ण कार्य लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था का होता है। लोकतंत्र में अंतिम शक्ति निहित होती है। लोकतंत्र के अंदर जो अंतिम शक्ति होती है दोस्तों, आप देखते हैं वो किसके पास होती है? वो देश के संविधान और देश के कानून के शासन में निहित होती है। अगला है कि महिलाओं के साथ समान व्यवहार लोकतांत्रिक समाज का एक आवश्यक घटक है। इसका मतलब क्या है कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्थाओं के अंतर्गत आप लोग देखते हैं कि महिलाओं के साथ हमेशा सम्मान की दृष्टि से व्यवहार किया जाता है और उन्हें आगे बढ़ने का पूरे तौर पर आप देखते हैं कि मौका मिलता है जो पुरुषों को भी मिल रहा होता है। लोकतंत्र किसी भी अन्य प्रकार की शासन व्यवस्था से बेहतर क्यों है? क्योंकि आप देखते हैं कि इसमें हर व्यक्ति को सम्मान दिया जाता है और हर व्यक्ति को आज़ादी दी जाती है। अगला है कि लोकतंत्र को मजबूत करने में शिक्षा की क्या भूमिका है कि अगर आप लोग अधिक से अधिक शिक्षित होंगे तो आप अपने समाज के अंदर भेदभाव को खत्म कर देंगे, लोकतांत्रिक सोच आपके अंदर आएगी। आप समाज के अंदर आप देखते हैं कि जाति के आधार पर, भाषा के आधार पर जो भेदभाव होता है उसे कम कर सकते हैं, है ना। और इसी आधार पर हम लोग देखते हैं कि दोस्तों लोकतंत्र के अंतर्गत शिक्षा को मजबूती देनी चाहिए। किस सरकार में चुनाव नियमित तौर पर होते हैं? लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में आप देखते हैं कि हर पाँच पाँच साल के बाद चुनाव हमें होते हुए दिखते हैं। और दोस्तों कुछ इस तरीके से हम लोगों ने आप सभी के साथ ये जो हमारा क्वेश्चन रहे थे लोकतंत्र के परिणाम से संबंधित, उनको आप सभी के सामने किया। इस चैप्टर से ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत बार आपके पेपर के अंतर्गत पूछे गए हैं और इसीलिए हमने इन सवालों को आप सभी के सामने रखा है। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि हमारी ये जो क्लास होगी आपको बहुत पसंद आई होगी। आप लोगों से मुलाकात करेंगे अपने किसी और नए सेशन के अंदर। अपना ध्यान रखिएगा। आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद।